इसलिए मैं तो ओपन चैलेंज करती हूँ सिटिंग BJP सरकार के जितने भी कैंडिडेट्स हैं, सिटिंग एमएलएस मिनिस्टर्स हैं, अगर आप में दम है तो क्वालिटी के साथ मैदान में आइए, क्वांटिटी के साथ मत आइए। ऑफिशियली ये अनाउंस करने के लिए और इंटीमेट करने के लिए कि हमारा जो गण सुरक्षा पार्टी है, जो हम दिल्ली से लेकर आए थे पिछले उनतीस जुलाई को, वो आज ऑफिशियली यहाँ पे रिकॉग्नाइजेशन हो चुका है स्टेट इलेक्शन कमीशन में। तो उन, उन उनको हमने इंटीमेशन जो लेटर सेंड किया था उस पर उनका रिसीव एंड एक्सेप्टेंस मिल चुका है। तो इसीलिए हम ये बताने के लिए आए थे कि गण सुरक्षा पार्टी अभी ऑफिशियली ये लॉन्च हो चुका है स्टेट में as a political party, regional political party. But हम इस पार्टी को अब इसका एग्जिस्टेंस जो है हम लोगों को फील करवाना चाहते थे। और हमारे साथ में और सबसे दूसरी बड़ी खबर ये थी कि हमारी गण सुरक्षा पार्टी की जो स्टेट प्रेसिडेंट पहले मैं Toko Sheetal खुद लेकर आई थी वहाँ से, बट अब हमने इसको चेंज किया है। अब हमने इसको एजुकेटेड, हाईली एजुकेटेड और इंटेलेक्चुअल जितने भी हमारे अनएम्प्लॉयड यूथ्स है स्टेट के, उनको हम चाहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी में एक्टिवली उनका पार्टिसिपेशन हो। इसीलिए हम हमारे जो हमारे राइट में खड़े हैं हमारे एजुके एडवोकेट लिखा तागू जी, इनको सर को हमने स्टेट यूनिट का प्रेसिडेंट बनाया है। मैंने नहीं बनाया, हमारे पार्टी ने बनाया है। नेशनल पॉलिटिकल GSP का जो वहाँ का जो टीम है, नवकुमार शरणिया जी एंड टीम, उन लोगों ने इनको national state political party GSP unit का स्टेट प्रेसिडेंट अपॉइंट किया। यही बताना था, दो बात थी शेयर करनी थी, तो इसलिए हम यहाँ आए थे।
तो मैम आप यही पॉलिटिकल पार्टी से जो अगली बार जो आने वाले इलेक्शन है इससे ही आप रिप्रेजेंट करेगा क्या?
हाँ, ऑब्वियसली, क्योंकि मैं स्टेट प्रेसिडेंट से थोड़ा सा प्रमोशन होके नेशनल GSP यूनिट का मैं स्पोक्स पर्सन बन गई हूँ, तो मुझे National spokesperson अपॉइंट किया गया है और यहाँ पे स्टेट में मैं एज ए पॉलिटिकल एडवाइज़र के रूप में हूँ।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
Any more question?
Ma'am इस बार का एजेंडा क्या होगा आप लोग?
Agenda is corruption free environment और नो टू मनी कल्चर, उसके बाद में yes to the so many schemes those who those who are deprive from our people and बहुत सारी चीज़ें हैं हमें, जैसे आप लोगों ने उदाहरण के लिए देख लीजिए पीपीएससी का फियास्को जो चल रहा है वो अभी तक उसका रेजोल्यूशन नहीं आया है। और दूसरा आपका इलीगल अपॉइंटमेंट्स है टीचर्स का, उसके बाद में नेशनल पेंशन स्कीम है, उसके बाद में ओल्ड एज पेंशन्स है, विडो पेंशन्स है, गाँवबुढ़ा ऑनरेरियम्स है, आंगनबाड़ी वर्कर्स का है, नर्सिंग स्टाफ्स का अपॉइंटमेंट, बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पर हमको एक एक करके विस्तार से इन डिटेल्स में काम करना है। तो इसीलिए हम लोग जो है बिल्कुल अरुणाचल को एक इको फ्रेंडली गवर्नमेंट प्रोवाइड करने के लिए हम लोग एजुकेटेड बिल्कुल जिसका कोई पॉलिटिकल पार्टी से कभी भी कोई लेना देना नहीं हुआ होगा और जिसका माँ, पिताजी, भाई, भैया, चाचा कभी भी मतलब उनके साथ में वो पॉलिटिकली ज़रूर फैमिली से बिलोंग करेंगे, क्योंकि अरुणाचल बहुत छोटी सी जगह है तो यहाँ पे हमारा फैमिली जो है गोल गोल घूम के आता है तो फैमिली से ज़रूर बिलोंग करते होंगे, बट उनका पॉलिटिकली कोई इन्फ्लुएंस नहीं रहा होगा। ऐसे यूथ्स को जो कि पढ़े लिखे है, एजुकेटेड है, ग्रेजुएटेड है, बट उसका टाइम बार निकल चुका है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठने का, ऐसे लोगों को मैं ढूंढ करके लेकर के आऊँगी और हमारे पार्टी से उनको हम टिकट दे करके चुनावी मैदान में उतारेंगे और हमारे राज्य के लिए, लोगों के लिए काम करने के लिए उनको हम प्रोत्साहित करेंगे।
मैम, जैसे कि आप बोले कि say no to money culture, पर at the end of the day money तो मैटर करता है ना, तो इसका ऊपर में आपका ओपिनियन?
अगर मनी तो मैटर करता है तो करप्शन भी मैटर करता है, करप्शन को कोई नहीं रोक सकता है। वन हैज़ टू सेक्रीफाइस, आपको सेक्रीफाइस करना ही पड़ेगा। It's exactly not, it's called term sacrifice भी थोड़ा गलत होगा इसके लिए। It's not sacrifice, you have to realise, realisation आना बहुत जरूरी है, रिपेंटेंस होना बहुत जरूरी है। अनटिल एंड अनलेस अगर आप मनी कल्चर को नहीं छोड़ेंगे तो करप्शन भी कभी खत्म नहीं होगा। हम तो कोई वो हेवन से आया हुआ गॉड नहीं है ना कि हम अपना पैसा लगाएंगे चुनाव पे, उसके बाद में आपसे बोलेंगे कि आप हमसे पैसा भी मत मांगो, हम आपके लिए काम भी करेंगे। ऐसा कोई भी लीडर नहीं कर सकता। इसलिए लीडर को सख्त होना पड़ेगा और पैसा नहीं बांटना चाहिए। पब्लिक का तो क्या है, अगर फ्री में पैसा मिल रहा है तो कोई भी पब्लिक मुंह उठा के जाके मांग के लेके आएगा। इट।